हत्या करने वाले आरोपियों को किया गया गिरफतार दिनाग 25 मई 2024 को फरियादी महेंडर पिता स्वर शून्य भागीरत बुनकर चार उम्र 26 साल निवासी विघा थाना दिगोडा द्वारा थाना आकर अपने पिता भागीरत पिता बल्दू बुनकर उम्र 50 साल निवासी कर जाच में लिया गया बरिष्ट अधिकारियों द्वारा दिये गिये निर्देश PM रिपोर्ट एवं FSL जाच से उक घटना संदेहास पद पाय जाने पर पुलिस अधीकशक टीकमगर द्वारा उक घटना की सही धन्ग से जाच कर घटना के खुला से हेतु अति शून्य प निकमत अमली से पूच्ताच करने पर मृतक भागीरत बुनकर के लड़के महेंडर बुनकर, मृतक की पतनी एवं लड़की द्वारा मृतक को लाठी, कुदाली से मारपीट कर मृत्यो कारित चोटे पहुंचाई गई, जिससे भागीरत बुनकर की मृत्यो हो गई आरोपियों ने पूच्ताच पर जुर्म करना स्वीकार किया जो प्रकरण में आरोपी गनों के मेमोरेंडिम कथन लेक कर जबती कारेवाही कर गिर शून्य किया गया घटना का कारण मृतक के द्वारा लगातार अपनी पत्नी एवं बच्चों के साथ मारपीट की जाती थी घटना दिना को भी मृतक द्वारा पत्नी की मारपीट की जा रही थी जिससे तंग आकर मृतक की पत्नी वेती एवं लड़के द्वारा मृतक की लाथी दंडो से मारपीट कर हत्या कर दी गई प्रशंसनिय भूमिका उप्तकारेवाही में निरीक्षक M0P0, गोर्ठाना प्रभारी दिगोडा, उप्निरीक्षक नीरच कुमार लोधी, सुनी, कल्यान सिंग यादव, सुनी, मुन्नालाल, प्रशुन्य आरशुन्य, विजय सिंग, राकेश घोश, मुकेश राय, आरक्षक शैलेंड, रावत, पंकच साहू, अन्खित साहू, मशुन्य आरशुन्य कल्पना साहू, व मशुन्य आरशुन्य राखी यादव की सराहनी ये भूमिका रही ये थाना दिगोड़ा में जिनांक 25 में 2024 को महन खुनकर ने थाने में रिपोर्ट किया कि उसके पिताब आगिरत सथ से गिर के किताम हो गया है जिसकी अपना इस्तर सो परिक्षन, प्यम रिपोर्ट और म्रतक के परिजन, महन, बेटा महन, पत्नी उद्देती, लड़की मनिशा से पुस्ताज करने वे ग्यात हुआ कि म्रतक के परिजन, लड़का महन, पत्नी उद्देती, लड़की मनिशा के द्वारा जो है लाथी और उदाली से मार्पिट हथिया करती क्योंकि म्रतक जो है उसकी पत्नी उद्देती को मार्पिट करके परिशान करता था, जिसके कारण उसके हथिया की गई कि इसमें तीन आरूपी सामिल है लड़का महन पतनी उद्दी और लड़की मनिशा के द्वारा गटना गटित की लिए और तीन आरूपी पुलिस द्वारा क्रप्तर किये गया है सब आरूपी की पतनी उद्दी उसके साथ में मार्फिट करके या फिस समय से परेशान करता था इसी परेशानी के कारण ये गटना के देट की लिए इसमें धारा तिन सो दो सो एक चोटिस के तहत मुकदमा दायाव करके दिरुफतार किया गया है अवे इसना मैं